मैं नेम इस अलीहा हसन रोल नंबर 5103 सुब्जेक्ट पेपर 4 तोड़े मैं टोपिक इस साइक्लिक पाई कॉंपलेक्स फाइव एंड शिक्स मेंबर ब्रिंग सबसे पहले जो साइक्लिक पाई कॉंपलेक्स है इसके हंदर साइक्लिक कंपाउंड की डेफिनेशन को देखेंगे कि साइक्लिक पाउंड ओर रिंग पाउंड इस ऐंड पर कंपाउंड इन फिल्ड ऑफ कमिस्टरी in which one or more series of atoms के cycli compound वो होते हैं जिसमें one or more series होती है atoms की जब ये compound आपस में connect होते हैं तो ये एक ring फॉर्म करते हैं ring में wherein size from three to many atom के जो इनका size होता है three से four भी हो सकता है three से five भी हो सकता है six भी और many atom बहुत से atom भी हो सकते हैं ये cyclic compound की definition थी और जो pie system cyclic pie system क्या होता है cyclic pie system वो होता है जो bind करता है monohepto or polyhepto which depending on the individual situation के ये depend करता है individual situation पे और वो bind हो सकता है monohepto के साथ और polyhepto pie bond can bind individually to the metal or there can be single bond from the center of benzene के जो benzene होता है उसके center से ये single bond को भी form कर सकता है और cyclopenta dienile complex से भी ये pie system की definition थी cyclic pie system की आगे हमने देखने है five and six member ring five or six member ring में क्या देखने है के ये जो टेच होते हैं two or more हिट्रो एट्म के साथ वो किस तरह होते है the names and numbering system for the five member हिट्रो अरोमेटिक rings with two हिट्रो एट्म आर जो number one पे है वो pyrazole है pyrazole ये five member ring है इसमें जो होती है Session one पे nitrogen attach होता है nitrogen के साथ hydrogen attach होता है और Syanne All पे भी nitrogen attach होता है position वन पे भी nitrogen पजिशन तू पे भी झेखने जो पूंच के nitrogen है उसके साथ hydrogen का प्रुप लगा होता है उसको कहते हैं pyrazole यह दो तरह के होते हैं पाइराजोल, निचरली पाइराजोल, संथेटिक पाइराजोल, फ्यू पाइराजोल्स अकर निचरली इन दा कंपाउंड अफ दिस ग्लास और युली प्रिपेर्ट बाइद रियक्शन फाइडराजीन्स विद वन थ्री डाइकुटन्स, क्यFit यह प्रिपेर्ड किया जते हैं रियक्शन फाइडराजीन्स, जब रियक्शन कर Flash Joint के साथ। दूसरे नमबर पर है संथेटिक पाइराजोल्स, जो संथेटिक होते हैं वो पोटेंट होते हैं as the medicinal अंद डायजू यह मेडिसन में होते हैं और या डाई में इंपोर्टेंट होते हैं संथेटिक पाइराजोल सेकिंड फाइव मेंबरिंग है इमीडाजोल इसमें एक नैट्रोजन फर्स्ट पॉजिशन पे लगाता है और एक थ्री पॉजिशन पे पाइराजोल में नैट्रोजन सेकिंड पॉजिशन पे लगाता है एक वन पे और एक सेकिंड पे लेकिन जो अमीडाजोल है उसमें एक नैट्रोजन फर्स्ट पॉजिशन पे और एक थ्री पॉजिशन पे वन और त्री पॉजिशन पे जब लगा होगा तो से देंगे अमीडा जो नाटोजन फर्स्ट पोजीशन पे एक उसके साथ हीड्रोजन अटैज है अमीड़ाजोल आर मोस्ट इंपोर्टन बाइलोजिकली इस टी डाइन इस्टाडीं इस एन इसेंशेल माइनोड़ यह इसेंशेल होता है माइनोड़ वृटिकलर इंपोर्टेंस इन इंजाइम्स जो इस्ताडीन है वो पार्टिकलर इंपोर्टेंट किसमें होते हैं इंजाइन रियक्शन के अंदर इसमें फर्स्ट पॉजिशन पे एन के साथ हिड्रोजन अटेच है थर्ड पे भी निड्रोजन अटेच है और फॉर पॉजिशन पे सी एजडू सी एज एन एजडू और साथ सी के साथ सी ओ टू एज अटेच है एक डबल पॉजिशन पे अटेच है और एक फॉर पॉजिशन पे दो पॉजिशन पे डबल पॉजिशन पे डबल पॉजिशन पे डबल पॉजिशन पे डबल पॉजिशन पे इसको कहते हैं हिस्ट हिस्टा माइन यह किस तरह होता है हिस्टा माइन फॉर्म होता है ब्रेक डाउन प्रोड़क्ट ओफ इस्टाडीन जो हिस्टाडीन है जब उसकी ब्रेक डाउन होती है तो हिस्टा माइन फॉर्म होता है जिसका फॉंक्शन होता है इन मैनी डिफेंट और्गनिजम्स कि अर्ग कि अंदर इसका function हex your human body it play important role in the immune response के जो human है इसके अंदर स्का important role होता है जो गरते है allergic reaction एंटि हिस्तामाइन का स्ट्रॉक्चर किस तरह का है एक फेस्ट प्जिशन पर नैटोजन अटैच है और एक थर्ड प्जिशन पर जो फॉर्थ प्जिशन है उसमें अटैच है CH2 CH2 NH2 हिस्टाड डीन में CH के साथ CO2 H अटेच था इदर CO2 H अटेच नहीं है इसमें बस यह है CH2 CH2 NH2 और एक थर्ड पोजिशन पर डबल पूंड है और एक फॉर्थ पोजिशन पर और यह ब्रेकडाउन हिस्टाड डीन से फॉर्म होता है अब आगे हम देते हैं जो नेचरली कम पॉंड होते हैं विदैन अमा डाजूँ ऐसे चपर जो भीर्ट है चकंदर उसके स्याब से फोम उसके स्याब में पाया जाता है एन एलन ट्वाइन डेटीज रिलेटीज दा मेटाबॉलिक प्रोड़क्त यूरिक एसेड आगे हैं हैं डेरिवेटिव आर इंपोर्टन एंटीप लिपिक ड्रॉग्स इन पार्टिकलर फीनी ट्व स्याइन चैकर नमबर पर इमीडी जूल रिंग इस आलसो प्रेजेंट इन दा बी विटमन बायोटिंग जो विटमन बी हैं बायोटिंग उसके अंदर भी इमीडाजूल की रिंग प्रेजेंट होती है थर्ड नमबर पर जो स्ट्रक्चर है फाइव मेंबरिंग का वह है पाइव मेंबरिंग इसमें वन पोजीशन पे ऑक्सिजन टाजाए प्रेज्च पे नाट्रोजन टाजाए और एक डबल पॉन सेकंड पॉजिशन पे प्रेजेंट है और एक फॉर पॉजिशन पे फॉन पॉजिशन पॉजिशन टू पे फॉन पॉजिशन पे अक्सिजन टैजा और सेकंड पॉजिशन पे नैट्रोजन उसको पहिंगे आईसो अक्जाजोल ये दो तरह क्यों होते हैं नेचरली आईसो एक्जाजोल सिंथेटिक एक्जाजोल नेचरली में जो होती है एंटी बायोटिक साइकलो सिरेन प्रोड्यूस होती है बाया बेक्टेरियम से जो बेक्टेरियम हो से एंटी बायोटिक साइकलो सिरेन प्रोडियोस होती है जो फ्यू नेचरल यएकरिंग आई रच होड़ हैं और संटेटिक आई और शील वंजी साइड्स synthetic isozols में इसका use कैसे है कि जो soil होती है और seed fungi sides उसमें इसका use होता है four position पे thai zol thaiasols thaiasols भी एक five membering है इसके अंदर first position पे sulfur attach है third position पे nitrogen attach है और एक double bond second position पे attach है और एक four पे attach है ये thaiasols भी biological importance रखते है ये रिंग होती है ये कर होती है thaiamin da becky ट्रेकन एंड पैनिसलियन एंटी बायोटिक्स एंड युम्रिया संथेटिव ड्रग्स इंडर्स्ट्रियल केमिकल्स और डाइस के अंदर ये अकर होता है synthetic drugs belonging to the thaiasols family के जितने भी synthetic drugs हैं जो हुमन में खुद prepare की हैं ड्रग्स उनका तरलुक होता है thaiasol family जो इंकलूर करते हैं self thaiasol और अकंटरा जोल कंटरा जोल और anti-microbial जैंस और self thaiasol जोल structure जैंस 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 तो तें जैंस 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 इसमें एक six member रिंग होती है और एक five member रिंग होती है सिल्फा थायasol structure में और इनके सेंटर में एन एच और एक sulphur होता है sulphur के अपर अप्र पॉजिशन पे भी oxygen टैच है और डाउन पॉजिशन पे इन एच टू ग्रूप अटैच होता है जो six member रिंग है इसमें first position पे sulphur और third position पे nitrogen अटैच है दो five member रिंग होती है एक के साथ एन एच टू अटैच है और एक में one position पे sulphur और third position पे nitrogen और इनके center में एन एच और साथ में sulphur के उपर भी double bond है और sulphur के नीचे double bond होता है और साथ oxygen अटैच है इस structure को इनके sulphur तायाजोल five position पे है benzemida जो most by cyclic system जो drive हो है five membering से उनको यूज करते हैं prefix बेंजो और बेंजो जो हमें बताते हैं presence of benzeny ring के benzeny ring present है या नई present इसमें एक six member ring होती है साथ में five member ring जिसमें five member ring जिसमें बेंफियाजी नायट्रोजन के साथ हाइड्रोजण है और थर्ड पोजिशन पे एक nेट्रोज़न अटैच है इसको कहेंगे benzeny इस बेंजी मायाडोल का यूज बेंजी मायाडोल अकर रहती है इन विटामिन बीट वैल जो बीट वैल विटामिन जा उसके इंदर इसका यूज होता है और यह यूज के जाते हैं वलकानाइजेशन वलकानाइजेशन किसे कहते हैं वलकानाइजेशन ओफ रबर फिजिकल प्रप्टिय ओफ रबर कैन बी प्रिपेर्ड बाई वलकानाइज एजेंट सच आज सल्फर पारुकसाइट आगे एज हर्भी साइड्स एंड फंजी साइड्स एंड एंटी हिलमनितिक ड्रग्स यह लोग बात करेंगे 6 इंड थ्री मॉनोसाइकिल डाइजेन 6 इंड प्रेंगे 6 मेंड नमबर और सीट्स मेंग में पीरिडाजीन पाई जीन और पीरी माइडी इंड दिसकस करेंगे 10 में 6 मेंडिंग रूट होती है जो फिर्स्ट फिर्स्ट ग्रूप लगा होता है वो नाट्रोजन फिर्स्ट पॉजिशन पे नाट्रोजन है सेकंड पे भी नाट्रोजन है और सेकेंड पे एक डबल पॉंड होता है एक 4 पर डबल पॉंड होता है यह शिक्स पे ठी सिंगल और डबल पॉंड अल्टर्नेट पोजिशन पोजिशन बाइंग से निर्टर्जिशन आटेच है और यह जो होती है इसका यूसरे में है मैलिक हाइडराजाइड के पाइराइडाजीन जो है वो डेरी पेटी मैलिक हाइडराजीन के मैलिक हाइडराजाइड का स्ट्रक्चर दिया हुआ है सिक्स मेंबरिंग है फर्स्ट पे एन एच अटेज है सेकंड पे एन एच थर्ड पॉजिशन पे डबल बॉंट और फॉर पॉजिशन पे डबल बॉंट और सिक्स पॉजिशन पे डबल बॉंट और यह थी पीरिडाजीन सेकंड पे पायराजीन इसमें एक नाट्रोजन फर्स्ट पॉजिशन पे एच और एक फॉर पे लेकिन जब हमने पायराजीन के बाद किया तो उसमें एक नाट्रोजन फर्सट पे अटएच है और एक सेकंड पे लेकिन पायराजीन के अंदर एक फॉर पॉजिशन पे इसका यह पायराजीन का यूज होता है एंटि बायोकिक एस्फ पायरी जिलिक रिए सट केigon o यह शैपक यह epyra जिलें इसर का स्टूक्छिर भी दिया और यह इंपूर्टंट ओन लोगे कालुर इंडिस्ट्रिएल फियल्ड इंदर और यह फैमीली इंक पैराजीन कौन सी इसमें बाइलोजिकल एंड फर्मासियोटिकल मॉस्ट इंपोर्टेंट डाइईजाइन्स और दा पाइरामाइडीन्स और आगे हम बात करेंगे यूरासिल थायमीन एंड साइटोसीन यह फाइव नुकलोटेंट बेसिज हैं जो कुंसिस्ट रहते हैं जिनेटिक कोड इंड इन एंड आर न हैं यूरासिल थायमीन साइटोसीन्स यह तिनों के स्ट्रक्चर दिये हुए हैं यूरासिल के स्ट्रक्चर में पॉजिशन वन पे एन एच दू पर डबल बॉंड ऑक्सीजन थरी पर भी एन एच अटेज है और फॉर पर डबल बॉंड ऑक्सीजन और फिफ्ट प्सीजन पर डबल बॉंड अटेज है इन थायमीन एच पर डबल बॉंड ऑक्सीजन और फिफ्ट पर डबल बॉंड ऑक्सीजन और फिफ्ट पर डबल बॉंड अटेज है साइटोसीन कैस में फॉष्ट पॉझिशन पर डबल ऑक्सीजन पर फईसिशन और फॉर्थ पॉजिशन निट्रोचन के साथ निफॉवनड फॉर्ट प्सीजन पर डबल बॉंड 2 और फिफ्ट प्सीजन पर डबल बॉंड अछेच है एड़ दा लास्ट जो विटामिन थायमीन होता है वो कंटेन करता है पायरा माइड्रीन रिंग्स एंड सेंथेटिक बार्बी टुरेड्स सच आज एमो बार्बी टल्स जो वाइडली यूज़ के जाते हैं इन दा फॉर्मिशन ओफ ड्रग्स जो फॉर्मिशन ओफ ड्रग्स होते हैं उसमें इनका यूज़ रोता है थैंक यू